हाय दोस्तों, क्या आप सोच रहे हैं यहाँ ये झाड़ू क्यों है? ये झाड़ू इसलिए है यहाँ क्योंकि आज हम झाड़ू लगाने वाले हैं, मतलब हम House Chores करने वाले हैं। आप सोच रहे हैं House Chores क्या होता है? जी हाँ, मैं कह रही हूँ House Chores करने वाले हैं। इसका मतलब होता है घर के काम। अब घर के काम क्या होते हैं? जैसे कि पोछा लगाना, झाड़ू लगाना, खाना बनाना, इन सबको हम कहते हैं घर के काम। और कब कब करते हैं आप इन्हें? क्या आप झाड़ू वीक में एक बार लगाते हो? नहीं ना, आप रोज़ झाड़ू लगाते हो। तो House Chores का मतलब होता है वो काम जो हम अपने रूटीन में करते हैं घर के अंदर, उसे साफ रखने के लिए। तो ये काम होते हैं House Chores. तो आप आराम से बैठकर लेसन देखिए और मैं आपको सिखाऊंगी आज कैसे घर के कामों के बारे में, मतलब House Chores के बारे में इंग्लिश में बात करें। तो देखते रहिए लेसन मेरे साथ। मेरा नाम है चारू, जहाँ पर आप फ्लुएंटली इंग्लिश बोलना सीखते हैं। तो आज हम इस लेसन की शुरुआत करते हैं different types of House Chores के साथ। मतलब हम जानेंगे जो घर के काम होते हैं, अलग-अलग काम होते हैं, तो उन्हें हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे। तो आइए शुरू करते हैं किचन के सेंटेंसेस के साथ, मतलब किचन चोर्स के साथ। तो फर्स्ट सेंटेंस है मेज को समेटना, मतलब टू क्लियर द टेबल। अब इसका एग्जाम्पल देखते हैं। मेज को समेट दो please, please clear the table, मतलब टेबल पर जो सामान रखा है उन्हें हटा दीजिए। अगला सेंटेंस है मेज को साफ करना, टू वाइप द टेबल। समेटने को कहते हैं क्लियरिंग, साफ करने को कहते हैं वाइप करना। इसका एग्जाम्पल है टेबल पर मिट्टी लगी है, इसे साफ कर दो। There is dust on the table, please wipe it. अब किचन के अगले काम की तरफ देखते हैं। अब बर्तन धोने की बात करते हैं। बर्तन धोने को इंग्लिश में कहते हैं टू do the dishes, या फिर आप कह सकते हैं वॉश द डिशेस, या फिर आप ये भी कह सकते हैं रिंस द डिशेस। अब इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। कल मैंने बर्तन धोए थे, आज तुम धो दो। Yesterday I wash the dishes, today you wash them. अब नेक्स्ट काम देखते हैं। अगर आपको कहना है फर्श पर झाड़ू लगा दो, स्वीप द फ्लोर। झाड़ू के बाद आप पोछा भी लगाएंगे तो कहेंगे मॉप द फ्लोर। और अगर ज़मीन काफ़ी गंदा हो गया है तो आप कहेंगे वॉश द फ्लोर। अब आप खाना बनाएंगे तो क्या कहेंगे? Today you will prepare the meal.
Prepare the meal का मतलब होता है खाना बनाना। अब अगर आपको कपड़े धोने हैं तो आप क्या कहेंगे? कपड़े धोने को इंग्लिश में कहते हैं to do the laundry. For example, आप अगर किसी को कहते हैं कि क्या तुम प्लीज़ मेरे लिए कपड़े धो दोगे, इंग्लिश में कहोगे will you please do the laundry for me. Okay, so that's all for today. Thank you so much इस लेसन को आज मेरे साथ देखने के लिए, जहाँ पर आपने देखा है घर के कामों को, मतलब House Chores को आप इंग्लिश में कैसे बोलोगे। Thank you so much. फिर मिलते हैं बहुत जल्दी। Bye bye.